तो हेलो नमस्कार दोस्तों मेरा नमायूश है और मैं टेक वीडियोज बनाता हूँ तो आज मैं और चोटा से रिव्यू करूँगा बोल्ट Z40 प्रो वायलेस एरवर्ट्स तो Amazon भी आप सर्च करोगे वायलेस एरवर्ट्स तो यह आपको फर्स नमबर पर दिखेगा आप गूगल पर भी सर्च करोगे बेस्ट बोल्ट एरवर्ट्स तो आपको यह पहले नमबर पर दिखेगा तो क्या यह पहले नमबर पर रहने के काबिल है तो आओ इस वीडियो में पता करते हैं यहाँ पे आपको बॉक्स खोलते ही आपको QR कोट देखने को मिलेगा जिससे आप सौर रुपय का पेटियम कैस्ट भी ले सकते हो और आप तीन मैने की वारंटी भी एक् तो यह है हमारा में इयर बर्ट्स तो मैंने यहाँ पर और गया लेवेंडर कलर में सामने बोल्ट ओडियो लिखा गया है कलर बहुत ही अच्छा किल कर आ रहा है फिनिस की बात करो तो रवराइस्ट फिनिस है जैसा कि आपको पता है जैट फॉर्टी प्रो में है तो कुछ बहुत ही अच्छा लोकेन फिल वाइस मुझे लग रहा है टाइप सी के लिए आपको चार्जिंग केवल भी देखने को मिल जाएगा अच्छी बात यह है कि आपको यह एक्स्ट्र इर बर्ट्स भी प्रोवाइट करते हैं तो कुछ इस तरीके का यह दिखता है अगर आप से ओपन करोंगे तो सामने आपको लेफ्ट राइट देखने को मिल जाएगा पीछे बिल्कुल प्लीन फिनिस का सामने एक एलेडी दी गई है जिससे आपको चार्जिंग के टाइम इंडिकेशन पता चलेगा यहाँ पर आपको इन हाउस माइक वेगरा देखने को मिल जाए तो यहाँ पर कुछ audio samples है मैं play करता हूँ आप इसे सुनो तो अगर आप इसे single tap करोगे तो यह play pause होगा double tap करोगे तो music change हो जाएगा triple tap करोगे तो audio increase होगा और अगर आप चार बार tap करते हो तो यह gaming mode से music mode में आएगा और music mode में है तो वो gaming mode में switch हो जाएगा तो दोस्तों आप आप बात करते हैं इसके key features की तो यह आपको 1500 रुपए का मिल जाएगा आप offer वेगरा देख लेना सबसे पहले बात करते हैं इसकी play time की तो यह आपको 100 घंडे तक की claim करता है play time तो आप मान के चलो कि आपको 50-60 घंडे तो आराम से मिल जाएगा quad mic ENC है आपको ANC देखने को नहीं मिलता है बट इस price range में आप यह expect मत करूँ कि आपको ANC देखने को मिलेगा तो आप ENC से manage कर लो 45ms की low latency gaming mode दी गई है 10mm का base driver यूज किया गया है rubberized grip है feather touch है जो कि look and feel wise बहुत ही अच्छा बना देता है और premium बना देता है टाइप C की charging है Bluetooth version की बात कर तो 5.3 दी गई है और water resistant तो है और अच्छी बात यह है कि यह made in India है तो यह था छोटा से वीडियो unboxing और एक quick review मैं आपसे बात करूँगा अगले वीडियो में in-depth review क्या आपको लेना चीए नहीं लेना चीए तो मिलते हैं आपसे next वीडियो में त से बनाओंगा in-depth review तो मिलते हैं आपसे उस वीडियो में तब तक लिए stay connected goodbye and have a good day